हेलो फ्रेंज मैं फिर से लेके आगिया हूँ एक कमाल का वीडियो और इस वीडियो में हम लोग पास आ है नौइस कमपनी के तरफ से विवीट कॉल स्मार्ट वाच जिसको हम लोग पर्चेस के एंसिफ एइट उन्डेड्ट सेविंट्यफोर रुपीज में तो कैसे हम लोग इसको पर्चेस कर लिए इसके पस बारे है जानने वाले है और साथ कुछ मैं इस smart watch के बारे में बताने वाला हूँ, unbox करने वाला हूँ, review करने वाला हूँ तो आप लोग offer जानना है और smart watch के बारे में complete information जानना है तो इस video contact जो देखेगा नमस्कार दोस्तों, मैं नाम है किश्रा और आप देख रहे हैं, देख review to channel तो चलो, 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 चालो करते हैं तो ये Amazon के box के अंदर आ गया है, क्योंकि हम इसको Amazon से purchase के हैं तो इस box के अंदर आ गया है, इसको हम लोग offer करते हैं और product को बाहर निकाल लेते हैं तो यहां पर आप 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 स्मार्ट वाच का box आ गया है, जो कि सामने से कुछ इस्ट्राइक का look दिया गया है उपर में आप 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 सामने से design मिल जा रहा है इस side में आप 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 सारा highlighter features दिया गया है, जिसके बार में in details बात भी करूँगा और पीछे तब साप आप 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 कुछ इस्ट्राइक कर दिया गया है इसको हम लोग जाज़े से cut करते हैं और साथ इसको बाहर निकाल लेते हैं तो यहाँ पर मैं साथ कुछ को बाहर निकाल लिया हूँ, यहाँ पर आप लोग सबसे पहले sticker आ जा रहा है, फिर आप लोग वारेंटी कार्ट दिया गया है, और user manual दिया गया है, फिर आप लोग को magnetic pin बाला charging cable मिल जा रहा है, जो कि आप लोग इसको use करके इस smartwatch को charge कर सकते है सब चीज़ को रखते हैं हम लोग साइड में और चलते हैं अपने smartwatch के उपर, तो smartwatch आप लोग सामने से कुछ इस्ट्राय का look मिल जा रहा है, यहाँ पर आप लोग डिस्प्ले दिया गया है, और यह आप लोग stripes दिया गया है, पीछे में सारा आप लोग को sensor मिल जा रहा है इस साइड में आप लोग speaker दिया गया है, माइक दिया गया है, क्योंकि यह Bluetooth calling smartwatch है तो आप लोग speaker और माइक भी मिल जा रहा है, और इस तरफ पर आप लोग multifunction button मिल जा रहा है, जिस पर आप लोग noise का branding दिया गया है, और सामने सा आप लोग display मिल जा रहा है, तो चलिए हम ल करते हैं, on करने के लिए, आप लोग multifunction button को hold करना है, और यह on हो जाएगा, इसके बाद आप लोग को noise fit app को download करना पड़ेगा, download करके आप लोग account नहीं हो तो आप लोग account खोल लिजेगा, उसका आप लोग scan करके pair कर लिजेगा, pair करने के बाद आप लोग को जो भी permission देना है तो सारा कुछ आप लोग use कर पाईएगा, सारा permission allow करने के बाद यहाँ पर आप लोग smart watch pair हो गया है, और connect हो गया है, सबसे पहले आप लोग यहाँ पर home screen दा जा रहा है, उसके आप लोग नीचे तरब slide की जागा, तो यहाँ पर D&D मिल जा रहा है, उसके आप लोग brightness मिल ज सकते हैं, उसके आप लोगो vibration और ring मिल जा रहा है, जो भी आप लोग चाहिए, ring चाहिए या vibration चाहिए, रख सकते हैं, फिर आप लोग brightness मिल जा रहा है, उसके बाद आप लोगो power of reset और restart का option मिल जा रहा है, home screen से आप लोग उपर के तरब slide की जागा, तो आप लोग notification मिल फिर आप लोगो SPO2 दिया गया है, weather दिया गया है, और फिर से आप लोगो home screen आ रहा है, दूसरे side में आप लोगो slide की जागा, यहाँ पर आप लोगो noise health का option मिल जा रहा है, यहाँ पर काफी सा कुछ दिया गया है, फिर आप लोगो different type का activity दिख जाएगा, उसका आप लोगो message है, फिर आप लोगो noise buzz मिल जा रहा है, noise buzz से आप लोगो क्या करते हैं, किसी को call लगाना चाते हैं, तो भो भी लगा सकते हैं, यहाँ पर recent call दिख जाएगा, और आप लोगो contact सेफ करके रखेगा, तो आप लोग यहाँ पर contact भी दिख जाएगा, contact सेफ करने के लिए आप ल इस इंटरेस्टिंग feature है, जो कि है game, तो आप लोग का भी board हो रहे हैं, तो यहाँ पर आप लोग time pass करने के लिए, तो दो type का आप लोग games भी मिल जा रहा है, फिर आप लोग AI voice मिल ला है, यानि कि आप लोग Google assistance या आप लोग Siri को activate यहाँ से कर सकते हैं, फिर यहाँ पर आप के तरफ जलते हैं, और देखते हैं, आप के अंदर क्या क्या control मिल जा रहा है, अब हम लोग आप के तरफ आगे हैं, यहाँ पर आप लोग को health overview मिल जागा, कितना step चले हैं, क्या calorie burn किया है, distance कितना travel किया है, यह सारा आप लोग यहाँ पर दिख जाएगा, और यहाँ आप लोग नीशे के तरफ आप लोग सारा कुछ यहाँ पर दीखेगा, आप लोग रिकॉर्ड रहेगा, और आप लोग माई डिवाइस में जाके आप लोग यहाँ पर watch face चेंज करना जाते हैं, तो वो भी चेंज कर सकते हैं, यहाँ पर आप लोग काफी सारा watch face का option मिल जा तो आप लोग इस टाइप का अपलोग यहाँ अपलोग यहाँ पर लोग कर सकते हैं, अब यहाँ पर जो चोटा साथ स्पिकर दिया गया है, उससे यह साउंड आ रहे है तो यदि आप लोग बात करते हैं तो कुछ इस ट्रैक आप लोगो sound आएगा तो यहाँ पर आप लोग जो side में speaker दिया गया है, mic दिया गया उससे आप लोग बात कर सकते हैं आराम से आप लोग कोई भी problem नहीं होगा यदि आप लोग कोई sms आता है तो यहाँ पर आप लोग notification आजएगा और यहाँ से आप लोग read कर सकते हैं कि sms है, कौन सेंट किया है साथ कुछ यहाँ से आप लोग read कर सकते हैं reply करने के लिए आप लोग फोन को use करना पड़ेगा और app notification भी आप लोग यहाँ पर सारा कुछ दिख जाता है अब मैं इसका health monitor करता हूँ तो यहाँ पर आप लोग SPO2 मिल जाया है जो कि थौदरी के लिए reading लेता है उसके आदर result आ जाता है और आप लोग का heart rate monitor भी मिल जा रहा है जो कि आप लोग यहाँ पर reading ले रहा है और थौदरी के बाद आप लोग देशते result आ गिया है इसको मैं किसी भी random soft surface पर रखके देखा हूँ तो heart rate monitor तो काम नहीं करता है reading लेते लेते बोलता है wear properly लेकिन SPO2 किसी भी random soft surface का reading ले लेता है 550 nits का peak brightness मिल जा रहा है बैटरी के बाद हम बात करो कि इसमें आप लोग 260 mAh का बैटरी मिल जा रहा है जो कि आप लोग लगभग 7 days का बैटरी बैकप देदेगा जिसको आप लोग चार्ज करने में लगभग 2 घंटा का time लगता है और इसमें आप लोगको IP67 का water resistance मिल जाता है यानि थ्वाबल पाने के छीटा रहा जाता है या sweats रहा जाता है तो कोई भी problem नहीं होगा चलिए आप हम लोग इसका price के बादे हम बात करते हैं तो यह smart watch आप लोगको Amazon में मिल जाएगा जो कि आप लोगको देखते हैं 1,699 रुपीज प्राइज है जिससे में मैं ये video record कर रहा हूँ उस time में 1,699 रुपीज इसका दाम है different color option में मिल जाएगा जो कि आप लोगको आप लोगको ब्लैक है आप लोग डीप wine है फिर आप लोगको forest green मिल जा रहा है फिर pink मिल ला है, grey मिल ला है और blue मिल जा रहा है मैं इसको purchase किया हूँ 7th में को जिस time में इसका दाम 1,299 रुपीज था यानि कि सिर्फ 1300 रुपीज दाम था जो कि आप लोगको यहाँ पर देख सकते हैं जो कि मैं आप लोगको telegram broadcast में बताया था तो यहाँ पर आप लिए 425 रुपीज का हम लोग cashback मिल गया है तो effectively हम लोग प्राइस हो गया है 874 रुपीज तो चलिए अब हम लोग offer के बारे जानते क्यों हम लोगको इतना रा cashback मिला है 100 रुपाइं cashback मिल ला था UPI को use करने के लिए और 365 रुपीज का cashback मिल ला था यह दो code को यूज करने के लिए यह दोनों code को आप लोग apply करते तो 325 रुपीज का लोग cashback मिल जाता और 100 रुपीज आपलोग sushi से payment करने का लोग cashback लिजाता effectively आप लोगो 425 रूपीज का cashback मिल जाता eligible product का link भी दिया था और suggestion भी दिया था तो यहाँ पर आप लोगो telegram broadcast में होंगे तो आप लोगो definitely यहाँ पर purchase किया होंगे मैं आप लोग यहाँ पर example के लिए दिखाया था 1099 रूपीज का आप लोग smartwatch है उसमें लोग 425 रूपीज का आप लोग cashback मिलेगा और effectively आप लोग 674 रूपीज में purchase कर सकते हैं मैं दुसरा smartwatch purchase किया था जिसका दाम था 1299 रूपीज और मुझे 100 रूपीज का cashback मिला है और 325 रूपीज का cashback मिला है effectively 874 रूपीज में मैं purchase कर लिया हूँ तो बहुँ जाए discounted rate में मैं purchase कर लिया हूँ इसी ट्रैग आप लोग interesting offer सब चाहिए loot deal सब चाहिए discounted coupon सब चाहिए तो आप लोग offer of world के telegram broadcast जोईन कर सकते हैं link दे दिया हूँ decision box में ये coupon सब तो expired हो गया है लेकिन कोई भी नया offer आता है और 1500 का budget है और आप लोग Bluetooth calling smartwatch खोज रहे हैं तो definitely इसको आप लोग purchase कर सकते हैं येदी मेरे तरह आप लोग 800-900 रुपया है पर चाहिए आप लोग ठेली हम broadcast जोईन कर सकते हैं वहाँ पर येदी कोई loot deal साता है discounted coupon आता है तो मैं आप लोग forward कर दूँगा तो वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए कमेंट कीजिए और चैनल को सब्काइब कीजिए तब तक के लिए गुड़ बाई